हाव रूफीक्स रेट मी नोट एट प्रो ओटोमेटिक स्विच ओफ प्रॉब्लेम नमस्कार दोस्तों सब्सक्राइब सभी का तिकराच यूटुब चैनल पर तो दोस्तों आज की वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप जहें आपको स्विच ओफ प्रॉब्लेम दोस्तों आपको थोड़ा सा टाइम देखे प्रॉब्लेम को फिक्स करवाना होगा तो क्या क्या आपको करना होगा चलिए पूरा यहाँ पर डिसकास करते हैं सॉलूइशन और दोस्तों आप भी इस वीडियो को पुरा जरू से देखना और आपना जो ऑटोमेटिक स्विच क्यां परफूर्मेंस उसके बाद दोस्तों आपको यह चेक करना है कि आपका पटाइम ही वह ओन है या ओफ यह तो तो set किया हुआ timing के हिसाब से यह बन होते रहेगा आपका phone ठीक है हमेशा जो है वही same timing पर आपका जो phone है वह automatic बन हो जाएगा तो आपको यह सबसे पहले तो जाके check कर लेना है अगर आपका यह issue रहा तो आपका problem अभी-भी fix हो जाएगा लेकिन अगर आपका यह issue नहीं है ठी problem जो है कुछ और ही वजह से आ रहा है तो दोस्तों आपको करना क्या है आप दोस्तों जाएए सेटिंग पर एबाउट फोन पर जाएए और डिवाइस खेश को क्लियर आप कीजिए उसके लिए storage पर जाना है free up space पर क्लिक करके आपको जीतने भी खेश है उनको clean up करना होगा ठीक है तो खेश पूरा आपका clear रहना चाहिए चाहे तो दोस्तों आप जाके deep clean भी कर सकते कोई डिकत नहीं है ठीक है और दोस्तों ये करने के बार खेश को clear करने के बार mobile पे चेक करें कितना application है अगर phone पे ज्यादा application है तो phone ये overuse होगा तो unused application को uninstall करें कोई bad application है तो उनक हागे ले आते हैं ठीक है तो उस तरह का application आपके phone को damage करते तो उनको आपको uninstall करना होगा यानि कि delete करना होगा उसके बाद दोस्तों सब कुछ कर लेने के बाद last में phone को एक बार restart कर देना सेट हो जाएगा आपका phone automatic switch of problem solve हो जाएगा ठीक है तो यह जो है बस basic सा solution है आप follow करके देखें काम हो जाएगा आपका problem solve हो जाएगा लेकिन अगर इससे problem solve नहीं होगा तो फिर क्या करें ठीक है और solution करने के लिए है क्या है आपर तो यहापर दोस्तों प्राब्लम है automatic switch of का तो हमने दोस्तों यह पर डिवाइस के बारे में थोड़ा वह तो जान लिया अगर आप दोस्तों डिवाइस को और यूज करते हैं हाई गेमिंग कर रहे हैं ठीक है लोंग टार्म लोंग ट्रम गेमिंग कर रहे हैं तो उसके वजह से भी auto switch of problem create होते हैं और charging करते करते कि अगर आप यूज करते है फोन को तो अभी over use होजाते ए फोन तो भी problem हो सकते हैं ठीक है अगर दोस्तों इससी बात है अगर आप फोन को ज़़्यादा से ज़्यादा use कर रहे हैं ठीक है तो बहुत ज़्यादा gaming करने के वज़ज़ से बासे क्रेड हो रहा है तो आपकों फिर अपडेट करें और दोस्तोंapt approve तुरण तुर अर्फ देना होगा फॉन के से रेश्ट देना है असे अगर स करतेいました है Chief कं तो होना परेगा णीश gw drept लूइड यह कम से कम चार गंटे पर आना ही होगा तो बहुत ज़्यादा काम करना होगा और साथ इसाथ दोस्तों आपको करना क्या है डिवाइस को मेंटेन करना है जैसे कि अगर आप नाइट टाइम पे आप जो है ओफ कर दीजिए ठीक है तो सोते समय दोस्तों आफ करके सो जाया करें तो इससे क्या होगा फोन को रेश्ट मि हो जाएगा और प्रॉब्लम सॉल्फ हो जाएगा ठीक है तो इस तरीके से आप प्रॉब्लम को सॉल्फ कर सकते हैं और दोस्तों याप पर कभी कभी क्या होते हैं बैटरी के वज़ज़ से भी प्रॉब्लम होते बैटरी अगर लूस है ठीक है फित नहीं है तो कनेक्शन के वज़े से भी इश्यू हो जाते हैं तो आप एक बार बेटरी करनेशन को चेक करें अच्छे से अगर रिमूवाबल बेटरी है बेटरी लूस है तो दोस्तों आप पेकिंग वगर देखें बेटरी को थोड़ा सा अच्छे से एजस्स कीजिए ताकि आपका जो फोन है वह स्व एक तोरी रिसेट का क्योंकि दोस्तों कई वर क्या होते हैं हमारे फोन पर कई ज्यादा दिवाइस पर कुछ इस तोरेज आ जाते ठीक है बहुत सारे इस टोरेज जो हम जमा कर लेते और साथी साथ दोस्तों हम ऐसा चीजें भी डाउनलोड कर लेते हैं जिससे वाइरस वग तो उसके रिलेटर पर हमने वीडियो बहुत बना लेया है इस चैनल के अंदर पर आप जाके देख भी सकते तो उस फोन पर भी सेमी इशू था ठीक है आउटो स्वीच अपका तो इसी तरह से फिक्स हो गया है वो प्रॉब्लेम तो अभी यहाँ पर प्रॉब्लेम ऐसा नह नहीं